Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं सविता। दोस्तों, आज की हमारी क्लास होगी B.Ed 2nd year की, जिसमें हम पेपर फर्स्ट का एक टॉपिक लेने वाले हैं। टॉपिक का नाम है विद्यालय में आय व व्यय के प्रमुख स्रोत कौन-कौन से हैं, यानी कि source of income and expenditure in school. ये आज का हमारा टॉपिक होने वाला है। तो दोस्तों, आपने प्रीवियस क्लासेस अगर मिस की हैं तो आप प्रीवियस क्लासेस को जरूर देखिए, क्योंकि वहाँ से आपकी काफ़ी हेल्प होगी। और साथ ही आपके लिए मैंने 2021 के प्रीवियस ईयर पेपर भी अपलोड किए हैं। प्रीवियस ईयर पेपर से आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, तो आप प्रीवियस ईयर पेपर को भी सॉल्व जरूर करिए। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं, जानेंगे विद्यालय में आय व व्यय के कौन-कौन से स्रोत होते हैं। देखिए, सबसे पहले जानेंगे शैक्षिक आय क्या होती है, शैक्षिक आय का अर्थ क्या है। तो एक वित्तीय वर्ष में, यानी कि कह सकते हैं एक वर्ष में जो शिक्षा का कार्य है, शिक्षा के कार्य को करने के लिए हम जो धन को इकट्ठा करते हैं, जो भी धन प्राप्त करते हैं, उसे ही हम शैक्षिक आय कहते हैं। जिन साधनों से हमें ये धन प्राप्त होता है उसे हम शैक्षिक आय के स्रोत कहते हैं। शैक्षिक आय के स्रोतों को मुख्यतः दो भागों में विभक्त किया जा सकता है। पहला कौन सा है? सार्वजनिक शैक्षिक आय, और दूसरा देखेंगे तो दूसरा होता है निजी शैक्षिक आय। ये दोनों शैक्षिक आय के भाग हैं, इनको हम बहुत ही डिटेल में यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले जानेंगे सार्वजनिक शैक्षिक आय के बारे में। तो सार्वजनिक तरीके से, सार्वजनिक साधनों से जो भी हमें धन प्राप्त होता है उसे ही हम क्या कहते हैं? सार्वजनिक शैक्षिक आय कहते हैं। इसके अंतर्गत कौन-कौन से लोग आते हैं? तो केंद्र सरकार आता है, विश्वविद्यालय आयोग, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद, राज्य सरकार भी आता है सार्वजनिक शैक्षिक आय के अंतर, स्थानीय शासन जैसे नगर निगम हो गया, नगर पालिका, जिला परिषद तथा ग्राम पंचायतें एवं जो भी विदेशी सहायता मिलती है हमें, विदेश से जो भी हमें शिक्षा के लिए धन प्राप्त होता है वो भी इसी के अंतर्गत शामिल किया जाता है। सार्वजनिक शैक्षिक आय के कुछ स्रोत हैं। पहला है केंद्र सरकार के द्वारा प्राप्त शैक्षिक आय। संपूर्ण भारत में शिक्षा पर होने वाले व्यय का जो भार है वो अधिकतम केंद्र सरकार ही वहन करती है। केंद्र सरकार शिक्षा के राष्ट्रीय महत्व को देखते हुए राज्य सरकारों को भी शिक्षा विकास हेतु कुछ अनुदान देती है। इस दृष्टि से केंद्रीय सरकार शिक्षा या फिर कह सकते हैं शैक्षिक आय का एक प्रमुख स्रोत होती है। केंद्रीय सरकार शिक्षा के कुछ मदों के लिए भी सीधे राज्य सरकार को अनुदान देती है और कुछ मदों पर विभिन्न आयोगों के द्वारा धन दिया जाता है। तो ये होता है केंद्र सरकार के द्वारा जो शैक्षिक आय प्राप्त होती है। दूसरा है राज्य सरकार के द्वारा प्राप्त शैक्षिक आय। तो देखते हैं राज्य सरकार के क्या काम होते हैं, शिक्षा के लिए कितना पैसा राज्य सरकार के द्वारा दिया जाता है। तो राज्य सरकारें शासन की शालाएं चलाने के साथ ही शिक्षा के विभिन्न स्तरों पर शिक्षा व्यवस्था के लिए विश्वविद्यालयों को, शिक्षा परिषदों को, स्वायत्त शासन संस्थाओं एवं जो निजी संस्थान होते हैं उनको कुछ अनुदान देकर कुछ वित्तीय सहायता यहाँ पर प्रदान करती है। उपर्युक्त संस्थानों को वित्तीय सहायता देने हेतु राज्य सरकार शिक्षा प्रशासन की व्यवस्था करती है और राज्य सरकार अपनी कुल आय का एक अंश यानी कि एक हिस्सा शिक्षा के लिए ही आवंटित करता है और उसमें से केंद्र से जो भी प्राप्त शिक्षा के लिए अनुदान होता है वह शामिल कर वह संपूर्ण राज्य की शिक्षा पर खर्च करता है। तो ये होता है राज्य सरकार के द्वारा प्राप्त शैक्षिक आय। और तीसरा है स्थानीय शासन के द्वारा प्राप्त शैक्षिक आय। तो स्थानीय शासन द्वारा शैक्षिक निधि के अंतर्गत नगर निगम आते हैं, नगर पालिका, जिला परिषद, जनपद और ग्राम पंचायत, इन सभी के द्वारा दिया गया निर्धारित धन आता है शिक्षा के लिए। इनकी आय के साधन स्थानीय कर एवं राज्य सरकारों से इनको अनुदान प्राप्त होता है, कह लीजिए पैसा प्राप्त होता है। इन्हें राज्य सरकारों के करों से प्राप्त आमदनी आमदनी का कुछ अंश भी मिलता है और स्थानीय शासन के द्वारा कुल आमदनी का जो भी अंश शिक्षा पर ये खर्च होता है उसे ही हम क्या कहते हैं, शैक्षिक आय के रूप में समझकर हम उसे खर्च करते हैं। तो ये होता है स्थानीय शासन के द्वारा प्राप्त शैक्षिक आय। अब है लास्ट इसका विदेशी सहायता। विदेशी सहायता हमें कैसे मिलती है? तो सार्वजनिक स्रोतों में उपर्युक्त स्रोतों के अतिरिक्त हमें विदेशी सहायता भी मिलती है। ये भी एक महत्वपूर्ण साधन है। विदेशी सहायता के रूप में हमें तीन प्रकार की आर्थिक सहायता प्राप्त होती है। विदेशों से विषय विशेषज्ञों का हमारे देश में आना तथा उनके तकनीकी परामर्श के द्वारा लाभ उठाना, पाठ्य पुस्तकों के लिए कागजें देना, शिक्षकों का आदान प्रदान करना, उपकरण की व्यवस्था करना आदि भी इसी में शामिल होते हैं विदेशी सहायता में। विशेष कार्यक्रमों के लिए धन की व्यवस्था करना तथा कुछ उपहार देना भी विदेशी सहायता से प्राप्त होता है। अब जानेंगे दूसरा है निजी शैक्षिक आय। तो निजी शैक्षिक आय इसे नाम से ही प्राप्त हो रहा है, पता चल रहा है कि ये निजी शैक्षिक आय है। आय के निजी स्रोत के अंतर्गत प्रभूत धन यानी कि जो एंडोमेंट्स होते हैं विद्यालय में अध्ययन करने वाले छात्रों से जो पैसा लिया जाता है, जो स्कूल की फीस ली जाती है और जनता संस्था अथवा अन्य स्रोतों से चंदा प्राप्त किया जाता है, विद्यार्थियों पर किया गया जो जुर्माना होता है, बैंक आदि में जमा धनराशि पर मिलने वाला ब्याज, विद्यालय के भवनों से प्राप्त किया गया किराया आदि को सम्मिलित किया जाता है। यही हमारी निजी शैक्षिक आय मानी जाती है।
इसमें पहला क्या है, प्रभूत धन यानी कि एंडोमेंट्स। तो प्रभूत धन का एक ऐसे धन से अर्थ होता है जो विद्यालय की स्थायी निधि के रूप में सुरक्षित रहता है। इस धन पर मिलने वाले ब्याज को विद्यालय के विभिन्न मदों पर खर्च किया जाता है। जैसे भारत में अनेक संस्थाएं ऐसी भी हैं जो केवल अपनी भूमि, अपना भवन तथा एकत्रित धन के द्वारा जो भी आय से उनका खर्च चलता है वो चलाती हैं। और प्राप्त आंकड़ों से यह विदित भी हुआ है कि वर्तमान में तीन प्रतिशत से दस प्रतिशत के लगभग आय संस्थाओं को इसी साधन से आय प्राप्त होती है। प्रभूत धन विद्यालयों को न केवल स्वामित्व ही प्रदान करता है, वरन वह उन्हें आकस्मिक घटनाओं का सामना करने के लिए भी समर्थ बनाता है। ये होता है प्रभूत धन यानी कि एंडोमेंट्स। अगला है साला शुल्क, स्कूल फीस। साला शुल्क के अंतर्गत प्रमुख शुल्कों में शिक्षण में शुल्क, प्रवेश शुल्क होता है, प्रयोगशाला शुल्क, परीक्षा शुल्क, पुस्तकालय शुल्क, भवन शुल्क, क्रीड़ा शुल्क, इसी तरह के कई सारे शुल्क जो विद्यार्थियों से लिए जाते हैं स्कूल फीस के रूप में, ये सारी चीज़ें इसी में शामिल होती हैं। आगे देखिए, अनेक संस्थाएं उपर्युक्त शुल्क के आधार पर ही अपना कार्य चलाती हैं। निजी आय के स्रोतों में साला शुल्क आय का एक प्रमुख स्रोत होता है। शुल्क का निर्धारण विद्यालय एवं विद्यार्थियों की आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर किया जाता है, किंतु विद्यार्थियों के विरोधी आंदोलनों तथा कुछ राजनीतिक कारणों की वजह से स्कूल फीस में अधिक वृद्धि नहीं हो सकी है। फिर भी आजकल जो निजी संस्थाएं हैं वो काफ़ी फीस वसूल रही हैं विद्यार्थियों से, ये तो आप सभी जानते ही होंगे। साला शुल्क से अधिक आय इस कारण भी नहीं हो पा रही है क्योंकि संविधान ने मिडिल स्कूल तक की शिक्षा को निःशुल्क कर दिया है और कोई कई कई ऐसे राज्य भी हैं जिन्होंने बालक बालिकाओं की उच्च शिक्षा को भी निःशुल्क किया है। तो ये चीज़ें थोड़ा कम ही हैं अपने देश में, तो मुझे लगता है बहुत कम ही है कि शुल्क कम ली जाए, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। दोस्तों ये तो एक बात रही, यहाँ पर हम जानने हैं कि हम जान चुके हैं साला शुल्क क्या होता है और यानी कि स्कूल फीस से हमारी शैक्षिक आय पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो ये चीज़ें हमने यहाँ पर जाना है। अगला है चंदा क्या है, तो चंदा शैक्षिक विकास हेतु जनता, संस्था अथवा अन्य स्रोतों से जो धन अथवा भूमि ऐच्छिक रूप से प्राप्त होता है उसे ही हम चंदा या फिर दान कहते हैं। प्राचीन काल में अधिकांश संस्थाएं जनता द्वारा एकत्रित चंदे के ऊपर ही चला करती थी। चंदा अथवा दान द्वारा जो भी धन और भूमि संस्थाओं को प्राप्त होती हैं उसे शिक्षा का कार्य कुछ ही सीमा तक चल पाता है। वर्तमान स्थिति में जनता में चंदा अथवा दान देने की जो प्रवृत्ति है वो काफ़ी कम हो गई है और यदि उसके द्वारा थोड़ा बहुत धन अथवा भूमि प्राप्त भी हो जाए तो वह वर्तमान परिस्थितियों में छात्रों की भारी संख्या में तुलना में यह अपर्याप्त ही सिद्ध हो पाएगी। इस युग में अधिकांश दान श्रेष्ठ छात्रों को छात्रवृत्ति के रूप में प्राप्त हो रहा है। धनाभाव के कारण कुछ संस्थाओं में योग्य शिक्षक एवं प्रशासक भी उपलब्ध नहीं हो पाते हैं, जिससे समूची शिक्षा प्रणाली पर विकार उत्पन्न होने का भय रहता है और शिक्षा प्रणाली जो है वो ठीक से काम नहीं कर पाती। तो ये होता है चंदा का कार्य, कैसे चंदा इकट्ठा किया जाता है शैक्षिक आय के लिए। आगे है जुर्माना जानेंगे। जुर्माना क्या होता है? तो विद्यालय में छात्रों से जो भी दंड स्वरूप धन लिया जाता है उसे ही हम जुर्माना कहते हैं, ये तो आप सभी जानते हैं। छात्रों से या आर्थिक दंड विद्यालय देर से आने पर लिया जाता है बच्चों से, और फीस टाइम पर ना देने से, पुस्तकालय की पुस्तकें समय पर वापस ना करने से, व्यवहार में अनियमितता लाने और विद्यालय नियमों को तोड़ने आदि पर ये जुर्माना वसूला जाता है। इससे विद्यालय को बहुत थोड़ी मात्रा में ही आय प्राप्त होती है। अगला है अन्य कुछ स्रोत हैं। शैक्षिक आय के अंतर्गत अन्य स्रोतों में बैंकों में जमा धनराशि पर मिलने वाला ब्याज, विद्यालय भवनों से प्राप्त होने वाला किराया तथा विद्यालय संपत्ति से होने वाला लाभ आदि सम्मिलित होते हैं। स्वतंत्रता से पूर्व इस प्रकार की आय को एंडोमेंट्स के अंतर ही रखा जाता था, किंतु अब इन्हें अलग रखा जाने लगा है। दूसरे देशों की तुलना में भारत में अन्य स्रोतों के अंतर्गत न्यूनतम आय ही होती है। तो ये कुछ स्रोत होते हैं शैक्षिक आय के। आपने देख लिए निजी शैक्षिक आय और सार्वजनिक शैक्षिक आय। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। आई होप आपको क्लास समझ में आई होगी। क्लास पसंद आई तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे अगली क्लास में कुछ नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।